टेंथ में पढ़ने वाले सभी छात्रों का एक बार फिर स्वागत GANIT DARPAN चैनल पे। हम पढ़ रहे हैं प्रश्न वाली 3.3 दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म, और उसके अंदर से हमारा जो पहला प्रश्न है वो हो गया था। फर्स्ट प्रश्न था कि निम्न रैखिक समीकरण युग्मों को प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल कीजिए। तो हमने प्रश्न एक एक करके देख लिए। नेक्स्ट दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और एग्जाम के अंदर आता रहता है, ये ध्यान देना है सबको कि दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह एक रैखिक समीकरण है। दूसरा है और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस को हल कीजिए। आपको इन समीकरण को हल करना है और इससे m का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए m y बराबर एम एक्स प्लस तीन हो। यानी इसके अंदर कुछ नहीं करना है, जो आपने पहले सवाल के अंदर किया वो का वो काम करना है। पहले सवाल में क्या किया था हमने कि प्रतिस्थापन विधि से हल किया था, x और y का मान निकाला था। तो यहाँ पर भी वही करना है, x का और y का मान निकालेंगे, जो भी आपके x और y का मान निकलेगा उसको इस समीकरण के अंदर रखना है। जहां आपको x दिखेगा और y दिखेगा वहां पे मान रख देंगे तो m का मान निकल जाएगा। ये m का मान आपको पूछा है, ठीक है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पे और इसको सॉल्व करते हैं। प्रश्न है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस को हल कीजिए। तो यहाँ पे मैं इस समीकरण को ले लेता हूं नीचे, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर है ग्यारह, ठीक है। और इसका नाम दे दो समीकरण नंबर वन, जो कि हम पहले सवाल के अंदर किया था, आपने अच्छे ढंग से समझ लिया होगा। दूसरा जो समीकरण है दो एक्स माइनस चार वाई बराबर है माइनस चौबीस, समीकरण नंबर दो, ठीक है। अब समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो, इसको सॉल्व करके आपको x का और y का मान लाना है। कौन सी विधि से? प्रतिस्थापन विधि। अभी तक हमने प्रतिस्थापन विधि को ही पढ़ा है। तो यहाँ पे लेता हूँ समीकरण, किसी भी एक समीकरण को आप सॉल्व कर सकते हैं जो भी आपको सही लगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, समीकरण दो ही को सॉल्व कर लेता हूँ। तो समीकरण दो लेता हूँ, तो समीकरण दो से समीकरण दो ले लिया कि दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस है, ठीक है। ये समीकरण दो है। इस दो एक्स को इधर ही रखता हूं, इसको पक्षांतर कर लेता हूं। देखिए माइनस का चार वाई इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का चार वाई, तो ये हो जाएगा प्लस का चार वाई, ये माइनस के चौबीस जो राइट हैंड साइड में है ये ऐसे के ऐसे। नेक्स्ट ये जो दो एक्स है यहां से हमें x का मान लाना है, तो x को इधर ही रखूंगा और इसको देखो चार वाई माइनस चौबीस इसके नीचे भाग ले जाएगा किसका, दो का, गुणांक का भाग लगता है।
X का मान और थोड़ा इजी निकाल सकते हैं। देखिए चार का और चौबीस, इस दोनों के अंदर चार का भाग इजीली जा रहा है तो मैं दे दूंगा, या फिर दो कॉमन ले लो। देखिए दो का भाग चार में भी जा रहा है और चौबीस में भी जा रहा है, यानी दो कॉमन ले लेता हूँ ताकि दो नीचे से कट जाए। तो मैं यहाँ से ऐसे ही करता हूँ, दो कॉमन लेता हूँ। जैसे मैंने दो कॉमन लिया तो दो का भाग चार में जाएगा, यहाँ दो आ जाएगा और y ऐसा का ऐसा, फिर ब्रैकेट के अंदर माइनस ऐसा का ऐसा, दो का भाग चौबीस के अंदर चला जाएगा तो आ जाएगा अपने पास बारह। ब्रैकेट के अंदर आ गया अपने पास दो वाई माइनस बारह और नीचे आ गया दो, ठीक है। ऊपर और नीचे अंश में और हर में दो दो है तो इसको हम काट सकते हैं, तो इसको काट दो, ये दो से दो है वो कैंसिल हो गए, तो जो बचा है वो लिख लो एक बार, लिख लेता हूं x बराबर दो वाई माइनस बारह, ठीक है। अब ये x का मान निकल गया, इसका नाम दे दो समीकरण नंबर तीन। समीकरण तीन से जो x का मान है वो समीकरण एक में रख दो, तो यहां लिख लेता हूं समीकरण तीन से x का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण तीन से x का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण तीन से दो वाई माइनस बारह है वो यहाँ हम x की जगह रख देंगे, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ समीकरण एक, तो दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह, ठीक है। अब जहां x है वहां लिख लेता हूं मैं दो वाई माइनस बारह, तो ये दो ऐसा का ऐसा, ये जो x है वहां लिख लेंगे दो वाई माइनस बारह। जो भी मान निकलता है वो पूरा का पूरा आपको रखना है। जैसे कोई एक संख्या आती एक अंक में तो वो एक अंक में आ जाता, और यहाँ पे x का मान दो वाई माइनस बारह है तो दो वाई माइनस बारह पूरा का पूरा रख दिया, तो यहाँ पे प्लस तीन वाई ये ऐसा का ऐसा पीछे और बराबर ग्यारह। दो का यहाँ से गुणा कर दो वापस, दो का दो वाई से गुणा हो जाएगा तो क्या आ जाएगा चार वाई माइनस दो का गुणा बारह से होगा तो क्या आ जाएगा चौबीस प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह। अब देखिए चार वाई और तीन वाई ये जुड़ जाएंगे तो आ जाएगा सात वाई, और यहाँ से क्या करता हूँ ये जो चौबीस है माइनस के पक्षांतर करके इधर लाता हूँ तो क्या आ जाएगा प्लस के चौबीस और ये प्लस के ग्यारह ऐसा का ऐसा है, तो सात वाई बराबर चौबीस और ग्यारह मिलके कितने हो गए थर्टी फाइव। वाई का मान लाना है तो हम y का मान ले आते हैं, उसके बाद में y का मान वापस रख लेंगे समीकरण तीन के अंदर, तो हमारे x का मान निकल जाएगा।
तो y का मान निकाल देते हैं यहाँ से, देखिए क्या निकल जाएगा, जो हमारे पास आया सात वाई बराबर पैंतीस है, तो यहाँ से आ जाएगा y बराबर पैंतीस के अंदर भाग लग जाएगा किसका, सात का, तो पैंतीस बटा सात आ गया और y बराबर आ जाएगा हमारे पास सात का भाग पैंतीस में चला जाएगा, सात पंचे पैंतीस, यानी y का मान आ गया फाइव। अब ये y का मान आपको रखना है किसमें, समीकरण तीन के अंदर। तो यहाँ लिख लेता हूं y का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन क्या है देख लो एक बार, देखिए यहाँ पे बता देता हूं आपको समीकरण तीन। समीकरण तीन हमारे पास है x बराबर दो वाई माइनस बारह, तो यहाँ से x बराबर दो वाई माइनस बारह मैं लिख लेते हैं मान, समीकरण पूरा लिख लेता हूं कि x बराबर दो वाई माइनस बारह, ये समीकरण तीन है। इस समीकरण तीन के अंदर y का मान मैं पांच है वो रख लूंगा, तो जिससे हमारे x का मान पूरा पूरा निकल जाएगा। तो यहां से x बराबर दो, y का मान लिख रहा हूं मैं पांच माइनस बारह, तो x बराबर आ जाएगा दो इंटू पांच कितने हो गए दस और माइनस बारह, x बराबर दस में से बारह गया तो क्या बचा माइनस का दो, तो इस ढंग से x का मान आ गया आपके माइनस का दो और y का मान क्या आ गया पांच, तो दोनों मान निकल गए। अब जो प्रश्न के अंदर एक्स्ट्रा बात पूछी है वो आपको निकालना है। प्रश्न के अंदर दो बातें पूछी है, एक तो आपको पूछा है कि हल कीजिए, हल करने का मतलब यही होता है कि x का और y का मान लाना। तो यहाँ पे देखिए सभी प्रश्नों को पढ़ता हूं मैं वापस। प्रश्न था हमारे पास कि दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस का चौबीस को हल कीजिए, तो हल हमने कर दिया है। फिर ये कह रहा है कि इससे m का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए y बराबर एम एक्स प्लस तीन हो, तो m का मान निकालना है और ये समीकरण आपको दे रखा है y बराबर एम एक्स प्लस तीन, तो यहाँ लिख लेता हूं मैं समीकरण नंबर y बराबर एम एक्स प्लस तीन के अंदर लिख लेते हैं सभी मान। अब हम निकाल देते हैं m का मान, तो y बराबर एम एक्स प्लस तीन, तो यहाँ पे x का मान तो माइनस दो है और y का मान आपके कितना है, y का मान है पांच, y बराबर कितना है पांच और x का मान माइनस दो, तो वो यहाँ पे रख लेंगे हम।
Y का मान आपके है पांच और m और x की जगह है माइनस का दो। ब्रैकेट के अंदर लिख लो एक बार, x का मान कितना है माइनस के दो और प्लस का आ जाएगा तीन। पांच बराबर, अब देखिए माइनस का दो का गुणा m से होगा तो माइनस दो एम हो जाएगा और प्लस का तीन। आपको पूछा है m का मान, तो क्या करेंगे, यहां से पक्षांतर कर देते हैं सबको। देखिए तो पांच, ये जो प्लस का तीन है पक्षांतर कर दो, इधर क्या हो जाएगा माइनस का तीन और यहां से माइनस दो एम ऐसा का ऐसा। तो यहाँ पे आ जाएगा देखिए पांच माइनस तीन करेंगे तो क्या आ जाएगा दो, फिर बराबर ये माइनस का दो एम है। मुझे m का मान निकालना है तो m का जो गुणांक है उसका भाग लग जाएगा, तो दो बट्टा माइनस के दो एम बराबर आ जाएगा m। दो में माइनस दो का भाग देंगे तो क्या आ जाएगा माइनस का एक बराबर आ जाएगा m। तो यह करके आप आगे लिख लो कि m बराबर आ गया आपके पास माइनस का एक। तो इस ढंग से आपके x का मान आ गया माइनस का दो, y का मान आ गया पांच और m का मान आ गया माइनस का वन। तो पूरा कंप्लीट होता है ये प्रश्न इस ढंग से, और आपको अपने नोटबुक के अंदर इसको व्यवस्थित रूप से उतारना है। तीसरा प्रश्न आज देखेंगे। तीसरा प्रश्न दे रखा है कि निम्न समस्याओं में rekhik samikaran yugm बनाइए और उनके हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। अलग अलग टाइप की समस्याएं दे रखी है, उन समस्याओं से सरल करके पहले rekhik samikaran yugm बनाना है और उसके बाद में उसको प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल करना है। ये आपको इस प्रश्न के अंदर पूछा गया है। प्रश्न पहला दे रखा है कि दो संख्याओं का अंतर है वो 26 है। दो संख्याएं होगी और उसका अंतर दे रखा है आपको 26। एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। दूसरी शर्त दे रखी है कि एक संख्या है वो दूसरी संख्या की कितनी गुनी है, तीन गुनी, तो उन्हें ज्ञात कीजिए। यानी दो संख्या है वो कौन सी है वो आपको निकालना है। तो लेता हूं मैं इसको नेक्स्ट पेज पे और इसको सॉल्व करते हैं। ये प्रश्न ले लिया मैंने। सबसे पहला काम यही है कि आपको संख्याएं माननी पड़ेगी। दो संख्या दे रखी है तो दो दोनों संख्याओं को मान लेंगे, एक को x और दूसरे को y। तो यहां ले लेता हूं मैं कि माना माना कि दो संख्याएं, माना कि दो संख्या है वो क्या है, एक x है और एक y है, x तथा y है, ठीक है, x और y मान ली। अब पहली शर्त क्या कह रही है कि दो संख्याओं का अंतर है वो 26 है, तो मैं मान लेता हूं कि प्रथम शर्त से, प्रथम शर्त से लिख लेते हैं, प्रथम शर्त से कि दो संख्याओं का अंतर है वो 26 है। अंतर का मतलब क्या है, जैसे मान लो एक 15 संख्या है और दूसरी है वो मान लो 12 है। अब आपको पूछा जाए कि इन दोनों संख्याओं का अंतर कितना है, तो आप क्या करेंगे, 15 माइनस करेंगे 12 तो आ जाएगा 3। अंतर का मतलब ये है घटाना, बड़ी में से छोटी को घटाना। तो यहाँ पे वही काम करूंगा मैं कि दोनों संख्याओं का अंतर है वो 26 ले लूंगा। तो मैं यहाँ लिख लेता हूं कि x माइनस वाई बराबर कितना है, 26 है। ये आपके आ गई प्रथम शर्त से समीकरण आ गया दो चरों वाला रैखिक समीकरण। ओके, अब मैं दूसरी शर्त लिखूंगा, उससे दूसरा रैखिक समीकरण आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं द्वितीय शर्त से, द्वितीय शर्त से। अब द्वितीय शर्त क्या दे रखी है, देखिए एक संख्या दूसरी संख्या की 3 गुनी है। आपको बोला है कि एक संख्या है वो दूसरी संख्या की क्या है, 3 गुनी। तो मान लेता हूं कि एक संख्या जैसे x है वो दूसरी संख्या की क्या है, 3 गुनी, तो 3 गुनी बना दिया। ये आ गया समीकरण नंबर 2। अब आपके सिंपल सा काम करना है कि समीकरण 2 से जो x का मान है वो समीकरण 1 के अंदर रख दो। तो यहाँ पे लिख लेता हूं कि समीकरण 2 से, समीकरण 2 से x का मान समीकरण 1 में रखने पर, यही करते हैं हम प्रतिस्थापन विधि से कि एक चर का मान है वो दूसरे के अंदर रखते हैं। तो हमारे एक चर में मान सीधा आ गया है, इसको हल करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, सीधा x का मान आ गया हमारे पास तीन वाई, तो इसको तीन वाई को रख दूंगा सीधा समीकरण 1 के अंदर। तो समीकरण 2 से x का मान समीकरण 1 में रखने पर, समीकरण 1 लिख लेता हूं, x माइनस वाई बराबर है 26, ये समीकरण नंबर 1 है। अब यहाँ पे मैं x का मान थ्री वाई पुट कर देता हूँ, ये जो थ्री वाई है x का मान वो इस x के स्थान पर रख लेंगे। तो यहाँ पे मैं तीन वाई है वो रख लेता हूँ, फिर माइनस ये जो y है वो ऐसा का ऐसा, फिर बराबर ये 26, ठीक है। अब तीन वाई में से y गया तो क्या बचा, दो वाई, तीन में से एक गया तो क्या बचा, दो, दो वाई आ गया और ये 26। अब y का मान क्या आ जाएगा, छब्बीस बट्टा दो, गुणांक का भाग लगता है, ये सबको पता ही होगा। Y बराबर अब 26 के अंदर 2 का भाग देंगे तो आ जाएगा 13, यानी एक जो संख्या है वो निकल के आ गई हमारे 13। दूसरी संख्या निकालने के लिए वापस आपको रखना पड़ेगा, समीकरण 2 के अंदर रख दो, समीकरण 1 के अंदर रख दो, किसी में भी रख लो, आपके x का मान आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ y का मान समीकरण 2 में रखने पर, लिख लेता हूँ y का मान समीकरण 2 में रखने पर, ये जो y का मान तेरह आया वो समीकरण दो के अंदर रख लेता हूं तो x का मान आ जाएगा। देखिए x बराबर ये है तीन y, तो x बराबर तीन इंटू तेरह, तो x का मान कितना आ जाएगा थर्टी नाइन, तेरह उनचालीस। तो इस ढंग से आपके दोनों संख्या निकल के आ गई कि एक संख्या तो है उनचालीस और दूसरी संख्या है वो तेरह है, तो आपके ये जो शर्त है वो लागू होगी। दो संख्याओं का अंतर है वो छब्बीस होना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे उनचालीस में से तेरह को घटाऊंगा तो छब्बीस आ जाएगा। साथ ही एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो देखिए तीन गुनी आ गई, तेरह इंटू तीन करेंगे तभी आएगा उनचालीस। तो इस ढंग से आप संख्या निकाल सकते हैं। तो ये आ गए आपके आंसर। नेक्स्ट जो दूसरा प्रश्न है वो है आपके कि दो संपूरक कोणों से बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। यानी दो संपूरक कोण है और संपूरक कोण का गुणधर्म आपको पता होना चाहिए कि ऐसे दो कोण जिनका योग 180 डिग्री होता है उसे कहते हैं संपूरक कोण। साथ ही आपको बता दूं कि पूरक कोण क्या है। पूरक कोण किसे कहते हैं? ऐसे दो कोण जिनका योग 90 डिग्री हो क्या कहलाता है? पूरक कोण। तो इसी गुणधर्म पे ये प्रश्न बना हुआ है और इसको हम करते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो सबसे पहला काम हमारा यही है कि दो संपूरक कोण को मान लेते हैं कि एक कोण x है और दूसरा कोण y है। तो यहाँ मैं लिख लेता हूं कि माना दो संपूरक कोण, दो संपूरक कोण x तथा y है। अब इसके अंदर ये भी मान लेते हैं कि जो x है वो बड़ा है y से, तो यहाँ मान लेते हैं कि माना दो संपूरक कोण x तथा y है और x is greater than y, यानी x जो कोण होगा वो y से बड़ा होगा, ये हमने पहले ही मान लिया है। अब दोनों शर्त से हम दो समीकरण बनाएंगे, तो यहाँ पे लिखता हूं प्रथम शर्त से, जैसा कि पहले सवाल में किया था वैसा का वैसा, दो शर्त हमेशा मिलेगी हर सवाल के अंदर और दोनों शर्त से हमेशा दो rekhik samikaran yugm मिलेंगे। तो यहाँ प्रथम शर्त से दो संपूरक कोण, जैसे संपूरक कोण आ गया यानी आपको पता होना चाहिए कि दोनों कोण का योग है वो कितना आना चाहिए आपके 180। तो यहाँ पे दोनों कोण मैंने x और y लिया तो दोनों कोणों का योग है वो ले लेता हूं मैं 180। समीकरण नंबर जो फर्स्ट है वो तो यही आ गया। नेक्स्ट दूसरी जो शर्त है लिखता हूं द्वितीय शर्त से, द्वितीय शर्त से, अब द्वितीय शर्त क्या दे रखी है कि दो संपूरक कोणों में जो बड़ा कोण है, बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, तो बड़ा कोण मैंने माना है x, तो यहाँ पे x लिखूंगा। ये जो x है वो छोटे कोण यानी जो y है उससे 18 डिग्री अधिक है, तो बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो y छोटा है उसमें 18 जोड़ने पड़ेंगे, तो ये आ गया 18 डिग्री, यानी x बराबर आ जाएगा y प्लस अठारह। इस ढंग से समीकरण बनाना आपको आना चाहिए। हमेशा जो कम है उसके अंदर जोड़ा जाएगा, जैसे कि हमने पहले सवाल के अंदर किया था कि तिगुना है तो तीन का गुणा किया था आगे वाली संख्या से, उसी प्रकार यहाँ पे मैंने इसमें बोला है कि 18 डिग्री अधिक है तो 18 जोड़ दिया y के अंदर, समीकरण दो आ गया। अब इस x का मान यहाँ पर भी देखिए स्पष्ट x बराबर ही है, तो x का मान जो y प्लस अठारह है इसको रख देंगे समीकरण एक के अंदर। तो लिख लेते हैं हम इस समीकरण दो से, समीकरण दो से x का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। अब x का मान y प्लस अठारह है वो यहाँ पे रख लो, तो यहीं ले लेता हूं मैं सीधा ऊपर ही, ये x प्लस y बराबर क्या है एक सौ अस्सी, तो x का मान मेरे पास क्या है y प्लस अठारह प्लस y बराबर एक सौ अस्सी, यानी कि आपके जो y और y ये जुड़ जाएगा यहाँ पे, तो आ जाएगा दो y प्लस अठारह बराबर एक सौ अस्सी। दो y इधर ही रहेगा और ये जो अठारह है वो पक्षांतर होके आगे चला जाएगा, तो एक सौ अस्सी माइनस हो जाएगा अठारह, तो दो y एक सौ अस्सी में से अठारह गया तो क्या बचा एक सौ बासठ, वन सिक्सटी टू। Y का मान निकाल दो, one sixty two by two, दो का भाग लग जाएगा। इस ढंग से y का मान आ गया आपके पास एट और वन, यानी एटी वन आ जाएगा y का मान। एक कोण आपके निकल के आ गया। अब दूसरा कोण निकालने के लिए वही y का मान समीकरण दो के अंदर रख दो, तो यहाँ लिखेंगे y का मान समीकरण दो में रखने पर, तो समीकरण दो में रखेंगे तो x का मान आ जाएगा, तो x बराबर देखिए यहाँ पे y प्लस क्या है अठारह, समीकरण दो लिखा मैंने, x बराबर y प्लस अठारह, तो x का मान आ गया, देखिए y की जगह कितना रखूंगा एटी वन, एटी वन प्लस आ जाएगा अठारह। अब जोड़ेंगे तो x का मान निकल जाएगा, x का मान कितना आ जाएगा देखिए एटी वन प्लस एटीन तो आ जाएगा नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन। तो इस ढंग से आपके x का और y का दोनों मान निकल के आ गए। एक कोण तो आपके इक्यासी है और दूसरा कोण निन्यानवे, दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए एक सौ अस्सी आ रहा है, जो कि संपूर्ण कोण गुणधर्म का पालन हो रहा है। तो इस ढंग से आप इन प्रश्नों को कर सकते हैं। बाकी प्रश्न आपको सेल्फ करना है, यदि कोई समस्या आती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उनको आपको अलग से वीडियो बना के कर दूंगा।